नमस्कार दोस्तों, FLOATING LIFE चैनल में आप सभी को स्वागत है। दोस्तों, मेरा इलेक्ट्रिक साइकिल का रियर Hub Motor अंडर में pinion gear ख़राब हो गए हैं। तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कुछ मेरा एक्सपीरियंस जो मुझे फेस हुआ है वो ज्ञान मैं आपको शेयर करूँ शेयर करूँगा। वीडियो को लास्ट तक देखो, कुछ आपको सीखने को मिलेगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन जानकारी मेरे तरफ से हंड्रेड में हंड्रेड परसेंटेज मैं आपको देने का कोशिश करूँगा। दोस्तों, मैंने खोल दिया है ये Hub Motor जो है खोल के रखा है। बीएलडीसी मोटर है। बीएलडीसी का मतलब होता है brushless DC motor, direct current. BLDC direct current, AC का मतलब है अल्टरनेटिव करंट। तो इसको खोलने के लिए यहाँ पर से स्क्रू है, मैंने नीचे में रखा हुआ है ज़मीन में, मिट्टी में। और ये स्क्रू ड्राइवर जो स्टार प्लस टाइप का लगता है, ये तो आपको पता चल जाएगा देख के, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, आप इजीली समझ में आ जाएगा। और खोलने के बाद में आपको दो वाशर यहाँ पर देखने को मिलेगा राइट साइड में। आप देख सकते हैं, इसको मैंने ठीक से साफ़ नहीं किया है, इसमें ग्रीस लगा हुआ है। और सी क्लिप यहाँ पर है, सी क्लिप बोलते हैं इसको। इसको खोलने के लिए आपको एक ये बेन टाइप का नोस प्लायर्स का ज़रूरत पड़ेगा। मैं आपको दिखाता हूँ, ये Taparia का प्लायर्स है। आप इसका नोस देख सकते हैं कितना नुकीली है, देख सकते हैं। कैमरा में ठीक से नहीं आ रहा है, फिर भी आप अंदाज़ा लग गया होगा मैं क्या दिखा रहा हूँ, क्या बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो मेरे से बताने में कुछ गलत हुआ तो ज़रूर बताना और मुझे माफ़ कर दीजिएगा, मुझे इतना नहीं आता है बात करना हिंदी में, तो इसके लिए सॉरी। तो ये Taparia है, आप ऑनलाइन में भी ये मिल जाएगा। तो ये प्लायर्स काफ़ी अच्छा है, ये मिनी है, मैं Link दे दूँगा ऑनलाइन से सर्च करके, लेकिन मैं ऑफलाइन का ऑफलाइन से लिया हुआ हूँ, तो वन फिफ्टी रुपीज़ का लिया है। ऑनलाइन में थोड़ा महंगा हो सकता है, लेकिन अलग अलग प्रकार के मिल जाएगा। तो ये नोस जो है उसका काफ़ी लंबा वाला भी मिल जाएगा, इसका ठीक है लंबा लंबा कुछ अलग अलग डिफरेंट प्लेस पे काम करने के लिए, तो ध्यान रखना। ये सी क्लिप ज़्यादा आपको ज़ोर से इसको खोलना नहीं है, नहीं तो क्रैक हो सकता है। तो क्रैक होने से बहुत दिक्कत होगा, आपको आराम से निकालना है, ठीक है। तो खोलने के लिए क्या क्या टूल्स चाहिए अंदर में मैंने बता दिया। अभी ये Hub Motor, अगर ये जो आप देख सकते हैं ये क्रैक हो गया है, प्लास्टिक का ग्यार है, प्लास्टिक मतलब हाई क्वालिटी प्लास्टिक है, इसे मैंने बोल दिया प्लास्टिक। एक्चुअली इसका जो मटेरियल है नाइलॉन है शायद, नाइलॉन, तो नाइलॉन मटेरियल है, प्लास्टिक टाइप का, काफ़ी हार्ड है, इसलिए तो ये इतना लोड झेल सकता है। तो ये क्रैक हो गया है। मैं बताऊंगा आपको कितना किलोमीटर रन करने के बाद ये क्रैक हुआ है। मैंने लगभग five to six thousand kilometre run किया है, ओनली बैटरी बैटरी पे, पेडलिंग अलग है, सिर्फ बैटरी बैटरी के ऊपर में डिपेंड करके हम रन करते हैं, उसमें ही फाइव टू सिक्स थाउजेंड जो पैडलिंग करता है उसमें ये जो है ना, ये Nylon planetary gear, इसका ऊपर में कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। जब हम बैटरी से पावर से हम रन करते हैं तभी ये व्हील का काम होता है, फंक्शन। तो पैडलिंग आप जितना लाखों किलोमीटर चलाओ तो ये इसमें कोई अंतर नहीं, असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये चुपचाप रहता है अपने जगह पे। पैडलिंग से उनका कोई मतलब नहीं, नहीं है लेना देना, ठीक है। तो इसमें तीन planetary gear होते हैं, थ्री। तो थ्री में से एक क्रैक हो गया है, इसके वजह से बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लगा है। और क्रैक क्यों हुआ मुझे नहीं पता। क्रैक होने से पहले इसका दांत जो है ना ख़राब हो जाना चाहिए, लेकिन इसका दांत जो है टीथ अभी तक ठीक ठाक है। मैंने दूसरी बार खोला है, आज से तीन चार दिन पहले खोल के देखा था, उस वक्त भी ये क्रैक हो रहा था, तो मैंने ऑर्डर कर लिया है ऑनलाइन। वो आने में मुझे लगभग पच्चीस से तीस दिन लगेगा, चाइना से आ रहे हैं। तो ये लोकल शॉप पे तो मिलता ही नहीं है आसानी से, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, मद्रास में तो मिल जाएगा लोकल इलेक्ट्रिक व्हीकल साइकिल का शॉप में, लेकिन हर जगह पे अवेलेबल नहीं है। तो दुकान वालों भी देने से इनकार करता है, क्योंकि उनको ऑनलाइन में बेचने से, सेल करने से ज़्यादा प्रॉफिट होता है। तो दोस्तों ये ऐसे तो देखने में चालीस पचास रुपया का प्लास्टिक व्हील्स, चक्का या गियर या पिनियन जो भी कहो, एक्चुअली pinion gear है ये। तो ये चालीस पचास रुपया का लगता है, ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ सौ रुपया एक पीस का। तो थ्री पीस का आप समझ सकते हैं साढ़े चार सौ या पाँच सौ रुपया इतना तो होना चाहिए। लेकिन ऑनलाइन में आपको कम से कम तेरह सौ, चौदह सौ से शुरू करके दो हज़ार, तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार तक इसका कीमत रखा गया है। तो उतना में तो नया मोटर मिल ही जाएगा। तो आप सोच लीजिएगा pinion gear ख़रीदना सही रहेगा या पूरा मोटर ही ख़रीदना सही रहेगा। अगर शॉप में मोटर अवेलेबल है ढाई तीन हज़ार में तो मोटर ही ले सकते हैं। मोटर लेके उसको लगा लो, या तो आप खोल के उसमें से pinion gear निकाल दो, बाद में मोटर जो आपका पहले यूज़ कर रहे थे वो ख़राब हो जाने से नया वाला मोटर फिर रिप्लेस कर सकते हैं, या किसी और का ज़रूरत पड़ा तो आप वो भी सेल कर सकते हैं थोड़ा बहुत। तो इधर से उधर आप कर सकते हैं। आप ख़रीदने से पहले सोच समझ कर ये डिसीज़न ले लीजिएगा। ऐसे तो मैं इसका Link मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ये pinion gear का आपको कहाँ से ख़रीदना है, मैं अमेज़ोन का Link दे दूंगा, दो तीन Link दे दूंगा अमेज़ोन का, आप हर Link पे क्लिक करके देख लेना, क्योंकि अलग अलग प्राइस अलग अलग सेलर्स का मैं दे दूंगा। इसके लिए आप चिंता ना करें, मैं ऐसा गलत आपको गलत वेबसाइट या फालतू थर्ड पार्टी का मैं नहीं दूंगा। देगा तो मैं अमेज़ोन के ही दूंगा, या तो मेरा खुद पर्सनल वेबसाइट अगर होगा तो मैं दे दूंगा मेरा खुद का, किसी और का तो मैं दूंगा ही नहीं। जो भी दूंगा वो लेकिन पूरा ओरिजिनल हंड्रेड परसेंट भरोसा करके आप क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। गलत करेगा तो आज आप थक जाएंगे और मेरे साथ कोई हज़ार बार ठग करेगा, ठगी करेगा, तो गलत नहीं करना चाहिए। <clears throat> इस बात को आप ध्यान में रखिएगा, पूरा भरोसा रखिएगा। तो ये प्लास्टिक व्हील देने का फ़ायदा यह है, pinion gear ये प्लास्टिक होने के कारण इसमें ही ख़राब होंगे। और अंदर में भी आप देख सकते हैं, इस व्हील के अंदर में चारों तरफ में एक रिंग है, उसमें भी टीट है हल्का हल्का, आप देख सकते हैं। तो ये अगर मेटल का देने से ये Hub Motor का जो अंदर का डायामीटर में टीट है वो ख़राब हो जाएगा। अगर ये ख़राब होने से, क्योंकि मेटल होने के कारण दोनों का घर्षण जो है ना, उसके वजह से वो ख़राब हो जाएगा। या तो ये छोटा सा pinion gear ख़राब होगा, या तो अंदर का चूड़ी जो है टीट ये ख़राब हो जाएगा। तो ये अंदर वाला ख़राब होने से तो बहुत ज़्यादा खर्चा लगेगा और मिलेगा भी नहीं आसानी से, पूरा Hub Motor ही आपको चेंज करना पड़ेगा, पूरा व्हील सेट, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा खर्चीली हो जाएंगे, तो इसलिए नहीं देता है यहाँ पर मेटल का। मेटल का देने से तो आवाज़ तो ज़्यादा करेगा, लेकिन लाइफ हो सकता है लंबा और लॉन्ग लाइफ। अगर ख़राब हो जाने से तो बहुत ज़्यादा खर्चा लगेगा, या तो पूरा व्हील फेंकना पड़ेगा, या इसका कोई डीआईवाई कोई तरीका लेट मशीन में कोई इसके बारे में काम करने का कोई है तो कर लेगा, फिर भी कोई करना नहीं चाहेगा क्योंकि खर्चा ज़्यादा लगेगा, टाइम ज़्यादा कंज्यूम करेगा इलेक्ट्रिक का, इसलिए पैसा ज़्यादा नहीं मिलेगा, ये भी तो है। तो इसलिए ये प्लास्टिक के देना तो मुझे हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट मुझे ये लाइक करता हूँ, क्योंकि ये ज़्यादा खर्चा नहीं है। लेकिन इंडिया में होने की वजह से ये दाम हो रहा है। चाइना में तो सिर्फ आपको अली एक्सप्रेस में वन फिफ्टी, टू हंड्रेड के अंदर में मिल जाते हैं थ्री पीस विद बियरिंग। इसके अंदर में भी बियरिंग है, लेकिन आपको यहाँ से दिखाई नहीं देगा, यहाँ पे दिखाई देगा थोड़ा सा, ठीक है। बियरिंग भी है इसमें। तो थ्री व्हील का थ्री बियरिंग चाहिए। तो आप नए लेने से पहले साथ में बियरिंग भी आ रहा है या नहीं आ रहा है, वो बियरिंग के आप वो भी देख लेना। अगर बियरिंग ख़राब हुआ तो भी आवाज़ करेगा, तो बियरिंग को चेंज करना पड़ेगा। तो ये pinion gear कुछ सेलर जो है विद बियरिंग के साथ देता है, कुछ विदाउट बियरिंग का देता है। तो यूट्यूबर्स का वीडियो मैंने देखा है, उन्होंने कहा है बीस रुपया का एक पीस। तो विदाउट बियरिंग है तो हम तो हंड्रेड रुपीज़ होने से भी एक पीस ठीक है, क्योंकि ऑनलाइन में तो काफ़ी ज़्यादा बिक रहा है, पंद्रह सौ, उन्नीस सौ रुपया, दो हज़ार, ढाई हज़ार, तो इतना में तो नया मोटर ही आ जाएगा। तो मैंने तो ले लिया है चाइना से, तो आ, उसको आने में काफ़ी समय लगेगा क्योंकि डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना पड़ता है कस्टम डिपार्टमेंट में क्लियरेंस करने के लिए, क्योंकि फॉरेन से आ रहे हैं, चाहे दस रुपया का सामान हो या हज़ार का, लाखों का, क्लियरेंस तो करना पड़ता है। ये तो रूल है हर कंट्री का मेरे ख्याल से। तो हाँ दोस्तों, आपने पूरा देख लिया, वीडियो लंबा हो गया है। अभी अभी इसको खोलने के लिए भी अभी मेरे पास में और एक टूल्स का ज़रूरत पड़ेगा। अभी इतना सा खोलने के बाद में अभी मैं आपको बताता हूँ, ये जो है ना सी क्लिप मैंने कहाँ से निकाला है, इस यहाँ से निकाला है, आपको दिखाई नहीं देगा, मैं एरो, एरो मार्क कर रहा हूँ समझाने के लिए। यहाँ से सी क्लिप निकाला है प्लायर्स के मदद से। तो निकलने के बाद भी ये अभी pinion gear से जो है पूरा बाहर नहीं आ रहा है, उसको हैमर मारना भी ये थ्रेड जो है ख़राब हो जाएगा। थ्रेड ख़राब होने से साइकिल फिर वो पूरा एक्सेल जो है वो चेंज करना पड़ेगा। तो आपको बहुत दिमाग लगाना पड़ता है, यहाँ जल्दीबाजी काम नहीं होता है। तो अभी ये pinion gear कंप्लीट सेट नीचे बाहर करने के लिए, निकालने के लिए अलग से एक आपको Bearing Puller टाइप का मैकेनिज्म चाहिए टूल्स, वो भी मैंने आज परचेस कर लिया है ऑनलाइन से, उसका भी मैं Link डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अभी से। और <clears throat> वो आने के बाद ही मैं उखाड़ सकूंगा, वरना ज़बरदस्ती हैमर मारने से निकल तो जाएगा, लेकिन इसमें और आगे जाके तकलीफ हो सकता है, मोटर में कुछ दिक्कत होंगे, आवाज़ करेंगे या कोयल इधर से उधर ज़्यादा हैमर चलाने से कोयल इधर से उधर निकल जाएगा तो वो होल सेंसर में भी इफेक्ट पड़ सकता है। इसलिए ये ज़्यादा इसमें चोट नहीं देना है, आराम से करना है। तो इतना तो खर्चा लगता है, देखने में तो ये काफ़ी अच्छा और सिंपल लगता है, लेकिन इसको खोलने जोड़ने के लिए काफ़ी टूल्स का ज़रूरत पड़ता है। मैंने बहुत सारा टूल्स ख़रीदा है, एल एन की के एल एन की के बिना ये काम नहीं करता है। साइकिल में ज़्यादा करके एल एन की होता है ये साइकिल का, और आपको रेंज वगैरह अलग-अलग प्रकार का टूल्स रखना पड़ता है। मैंने हवा भरने के लिए पंप भी अलग से ख़रीदा है। साइकिल ख़रीदने के बाद में काफ़ी मैंने खर्चा किया है साइकिल को रिपेयर करने के लिए, और ये साइकिल के लिए ही नहीं, वो सारा टूल्स काम आएगा आने वाला समय में। हर घर में तो टूल्स की ज़रूरत है, टूल्स के बिना तो घर चलाना मुश्किल है। छोटे-छोटे काम के लिए बाहर ले जाना, साथ ही साथ समय का भी, पैसा का भी बर्बाद, और जाते ही कोई ठीक करके देगा ही नहीं। इसलिए अपने घर में टूल्स का हर प्रकार का टूल्स होना ज़रूरी है। तो मेरे पास में तो बहुत सारा टूल्स है, मैं इस वीडियो में दिखा नहीं सका, कभी टाइम मिला तो दिखाऊंगा। तो अभी मुझे ये एक दिक्कत आ रही है, वो दिक्कत है कि मुझे Bearing Puller का ज़रूरत है। Bearing Puller आने के बाद ही इसको निकालूंगा, उसके बाद मैं इसको ठीक करूँगा। फ़िलहाल मैं इसको कैसे चलाऊँ, मैंने सोचा था यहाँ पर ये प्लास्टिक जो है दोनों साइड पे होल करके, होल करके उसको बड़ा वाला प्लायर से उसको टाइट करके क्रैक जो है क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद दोनों होल पे क्या करेगा, तार घुसाएगा, तार थोड़ा सा मजबूत तार उसको अंदर की तरफ डाल के उसको कस के बांध देंगे तो कुछ दिनों तक काम चल जाएगा क्या, ऐसा मुझे लग रहा था। क्योंकि मुझे ऑनलाइन से जो परचेज़ किया है सामान वो भी लेने के लिए मुझे जाने के लिए गाड़ी नहीं है, तो ये साइकिल से ही मैं आना जाना करता था और साइकिल ही ख़राब हो गया। तो अभी ऑनलाइन से जो आने वाला सामान है वो घर से थोड़ा दूर है, तो मैं क्या करूँगा अभी, इसके लिए भी टेंशन में हूँ। तो फिर भी हर प्रकार का जो दिक्कत है उसको सॉल्व करने का तो हमको होना चाहिए दिमाग, तो हो जाएगा सॉल्व। तो वीडियो यहाँ पर समाप्त करते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करो। अगर आपको मन में कुछ भी डाउट है तो कमेंट करो। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप मेरा वीडियो देखना चाहते हो तो आगे आने वाला समय में। तो बाकी आपका दिल की बात जो भी कहना है कमेंट में ज़रूर कहिएगा। वीडियो आखिरी तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे और नए एक वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।